हेलो एंड welcome guys. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अपस्टॉक्स एप्लीकेशन के ज़रिए समझने वाले हैं कि आप किस तरीके से mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड mutual fund में किस तरीके से आप पैसे कमाते हैं, इस बारे में भी हम समझने वाले हैं। वेल, जब आप ये एप्लीकेशन ओपन करेंगे, लॉगिन करेंगे अकाउंट करने के बाद, तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर ये एप्लीकेशन देखने के लिए मिलेगा। एंड इसमें बहुत बार लोग ये शिकायत करते हैं कि उन्हें mutual fund का जो ऑप्शन है वो दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसके लिए आपको अपने अकाउंट्स पे जाना है एंड ऊपर अगर आप देखोगे तो Upstox for investors and Upstox for pro लिखा है। तो यहाँ पर ये जो प्रो वाला है ये इनेबल्ड है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, जिसके बाद कुछ इस तरीके का आएगा एंड ये एप्लीकेशन खुद को एक बार स्विच करेगी एंड अपस्टॉक्स फॉर इन्वेस्टर्स में चला जाएगा। तो कुछ इस तरीके का जो पैनल है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे जो है आप देखोगे कि ये बहुत पुराना मेरा अकाउंट में जिसे वीडियोस बनाने के लिए यूज़ करता था, तो इसमें अट्ठासी रुपये की नेटवर्थ शो कर रही है, यानी कि मेरा इसमें एक स्टॉक्स भी है। तो ये किस तरीके से इसने वर्क किया, जिस पे उनसठ रुपये का गेन है अगर आप योर portfolio में देखेंगे, जो कि वन नाइन्टी सिक्स परसेंट का गेन है। तो चलिए अभी इसको हम इग्नोर करते हैं, सबसे पहले आ जाते हैं mutual fund पे। तो यहाँ पर आप सबसे नीचे का जो वाइट पैनल है इसमें आप देखोगे home, stocks and mutual fund का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो हम आ जाते हैं mutual fund पे। अब mutual fund में भी ऊपर portfolio है एंड portfolio के अलावा आपको एक्सप्लोर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहले आपको आना है एक्सप्लोर में। अब एक्सप्लोर के बाद इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसमें become a crorepati, investment globally, all weather investing, बहुत सारे ऑप्शन जो हैं ये देखने के लिए मिलते हैं। तो इसमें जब आप आओगे तो उस तरीके की या उस कैटेगरी के जितने भी सूटेबल mutual fund आपको देखने के लिए मिलते हैं वो यहाँ पर मिल जाएंगे। वेल, उन सारी चीज़ों को इग्नोर करके अब हम सबसे पहले चलते हैं यहाँ पर मैच निफ्टी फिफ्टी returns में, यानी कि उनमें जो mutual fund निफ्टी फिफ्टी में जो है वो इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको चार, अ, देखने के लिए मिलते हैं, चार फंड देखने के लिए मिल जाते हैं। अब सबसे पहले एग्जाम्पल के लिए हम जो यूटीआई का निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड है इसी पर क्लिक करते हैं एंड इसी को समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप इसकी रेटिंग्स देखोगे तो जो ट्रैकिंग एरर है ये इसकी बहुत ही कम है, जो कि बहुत अच्छी बात है। फंड का साइज काफ़ी बड़ा है एंड जो एक्सपेंस रेशियो है ये पॉइंट वन नाइन परसेंट है, तो ये काफ़ी बेहतरीन हो जाता है, मतलब काफ़ी कम है। इसके बाद हम आ जाते हैं सी ए जी आर पर। तो सी ए जी आर पे आप देखोगे कि आपकी जो NAV है वो अभी के टाइम दो हज़ार सत्तावन रुपये की है एंड इस फंड ने पाँच साल के बिहाफ पे पंद्रह पॉइंट पाँच दो परसेंट का जो है वो गेन किया है। वहीं अगर आप देखोगे, अ, हाँ, सी ए जी आर का, सॉरी मैं मतलब, अ, अलग होता है, C A G, C A G R का मतलब होता है कि अगर आपने पाँच साल के लिए एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए होते तो यहाँ पर वो एक हज़ार रुपये दो हज़ार सत्तावन रुपये बन चुके होते, जो कि दिस फंड पे अगर आप देखोगे fifteen point five two percent के गेन के साथ। वहीं दूसरे साइड में येलो बॉक्स में आपको एफ डी का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जहां पे आपको केवल सेवन परसेंट के returns ही देखने के लिए मिलते हैं। तो ये, अ, आपको सिर्फ चौदह सौ चार रुपये होते, तो, अ, लगभग ऑलमोस्ट डबल का जो अंतर है वो देखने के लिए मिलता है। एंड आप चार्ट के बिहाफ पे भी समझ सकते हैं, जो ब्लू लाइन है जो अप डाउन होती रही है ये इस mutual fund की है एंड जो येलो एक कंसिस्टेंट लाइन जा रही है वो आपके एफडी की हो जाती है, क्योंकि एफडी में एक फिक्स्ड रिटर्न होता है तो बहुत ही स्लोली आपका जो अमाउंट है वो बढ़ता है। इसके बाद यहाँ पर कुछ हम इसकी returns पे आ जाते हैं। तो मिनिमम एसआईपी जो अमाउंट है वो आप 500 की कर सकते हो। 2013 में लॉन्च हुआ था, तकरीबन 12 साल कंप्लीट होने को हैं। लॉक इन पीरियड इसमें कोई नहीं है एंड इसकी जो NAV है वो एक सौ बासठ रुपये है। एंड अगर हम आज के इसमें गेन की बात करें तो 50 पैसे का इसमें आपको गेन देखने के लिए मिलता है। अब NAV का यहाँ पे मैं आपको मतलब समझा देता हूँ। NAV का मतलब अगर आप इसमें पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हो एक बार में तो उसको वो आपको कैसे मिलेगी, मतलब पाँच हज़ार रुपये पे आपकी ग्रोथ रोज़ नहीं दिखाएगा। अब जैसे कि यहाँ पे मान लेते हैं एक बड़ा बड़ा कि एक सौ बासठ रुपये की NAV है एंड आपने किए पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट, तो पाँच हज़ार रुपये डिवाइड बाई एक सौ बासठ यहाँ पर करेंगे तो आपको तीस पॉइंट छियासी NAV जो हैं वो डेली की देखने के लिए मिल जाएंगी। एंड तीस पॉइंट छियासी NAV की जो कीमत, हर एक NAV की कीमत है वो एक सौ बासठ रुपये होगी। एंड जो यहाँ पे आपको गेन देखने के लिए मिल रहा है पचास पैसे, ये आपकी एक NAV पे है, यानी कि पॉइंट दो सात छः आठ जो भी परसेंट है ये आपका एक NAV पे ग्रोथ है। तो आपके टोटल जितने भी NAV हैं उस हिसाब से आपके जो पैसे हैं वो डेली के डेली बढ़ते रहेंगे। एंड जब आप सेल करोगे उस टाइम पे मान के चलिए एक सौ बासठ रुपये की अभी है तो आपकी तीस NAV है। एंड जब आप सेल करने गए तो आपकी जो NAV की वैल्यू है तब धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते एक सौ नब्बे हो गई। तो इसको आप हम कर लेते हैं एक सौ नब्बे से गुणा, तो आपका जो रिटर्न है वो पाँच हज़ार आठ सौ चौंसठ हो जाएगा, मतलब आठ सौ चौंसठ रुपये आपका जो प्रॉफिट है वो हो जाएगा तब जब केवल एक NAV की कीमत तकरीबन बीस रुपये बढ़ेगी। इस तरीके से यहाँ पर अगर आप देखोगे AUM तो बीस हज़ार करोड़ प्लस है। बेंचमार्क इसका जो है वो निफ्टी फिफ्टी है। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि इसका क्या मतलब है। देखो, हर एक mutual fund जो होता है वो अपनी एक स्पेशल कैटेगरी में इन्वेस्ट करता है। ठीक उसी तरीके से ये जो U T I Nifty fifty index fund है, ये केवल जो अपनी निफ्टी फिफ्टी की जितनी भी कंपनीज हैं या फिर निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स जो है केवल ये उसी में करता है। तो इंडेक्स में जितनी ग्रोथ होगी, स्टॉक मार्केट में ऑल ओवर टोटल जितनी ग्रोथ होती है वो आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट करने वाली है। फंड प्लान जो है वो ग्रोथ टाइप का है, तो यहाँ पर ये रहेगा। अब हम जाते हैं, यहाँ पर भी आप चूज़ कर सकते हो फंड प्लान में ग्रोथ पे डिविडेंड पे आउट अगर आपको चाहिए या फिर डिविडेंड री इन्वेस्ट चाहिए, तो जितना भी है, जितने, जैसे अगर आप ग्रोथ प्लान सेलेक्ट करते हो तो आपके जितने भी returns आएंगे वो भी इन्वेस्ट होते चले जाएंगे एंड उन पे भी आपको returns मिलते जाएंगे। अगर आप डिविडेंड पे आउट पे करते हो तो जितना भी डिविडेंड बनेगा वो आप यहाँ पे रिसीव कर सकते हो। इसी के साथ में अगर आप डिविडेंड इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो जो डिविडेंड आता है वो ऑटोमेटिक जो है वो री इन्वेस्ट होता रहेगा एंड उसी पे होता रहेगा। तो यहाँ पे मैं जैसा सेम एज it है ग्रोथ प्लान, उसी पे मैं अभी सेलेक्ट करता हूँ। अब आ जाते हैं returns कैलकुलेटर पे। तो returns कैलकुलेटर आप देखोगे monthly S I P and one time है, तो आप इसमें एस I P भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम वन थाउजेंड का जो है वो कर लेते हैं, या फिर हाँ वन थाउजेंड का कर लेते हैं तीन साल के लिए। फॉर एग्जांपल अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छे जो कंपेयर है वो देखने के लिए मिल जाते हैं इस एप्लीकेशन पे। This fund, gold and fund F D, मतलब तीनों पे अगर आप हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से लगाते हो।
तीन साल में तो ये जो फंड है ये आपको 18.64 परसेंट के रिटर्न दे देगा अभी की कंपेयर में। गोल्ड पे अगर आप देखो तो 24 परसेंट का होगा, यानी आपको तकरीबन दो हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर एफडी की बात करें तो एफडी इससे कम रह जाएगी। अब यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि केवल तीन साल के भी आप पे दिखा रहा है, अगर आप पाँच साल का कर दोगे तो पाँच साल में आप देखोगे कि इस फंड ने गोल्ड से काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करी है। तो जितना ही लॉन्ग टर्म आप जाते हो उतना ज़्यादा जो आपका mutual fund रहता है वो स्ट्रांग होता चला जाता है। उसके बाद हम टैक्सेस एंड एग्जिट लोड पे आते हैं। तो जितना भी टैक्स आपको पड़ता है units held less than one year, तो जितनी भी आपकी यूनिट एक साल के अंदर आप लाइक होल्ड करके सेल करते हो उन पे ट्वेंटी परसेंट है। एंड अगर आप एक साल से ज़्यादा करते हो तो आपको ट्वेल्व परसेंट जो टैक्स है वो पे करना पड़ेगा। एंड ये जो टैक्स है ये आपको प्रॉफिट पे देना रहेगा, तो ये चीज़ आप समझना। उसके बाद इस फंड में क्या क्या है, तो ये फंड जो है पचास स्टॉक एंड नाइन सेक्टर में, मतलब नौ सेक्टर के तकरीबन पचास स्टॉक्स पे इन्वेस्टमेंट करता है। एंड फंड मैनेजमेंट में अगर आपको जाना है तो यहाँ पर भी आप इसके मैनेजमेंट में पढ़ सकते हो, आपको फुल डिटेल जो है वो देखने के लिए मिलेगी। एंड इसके सेक्टर्स भी आप देख सकते हो कि फाइनेंशियल सेक्टर में चौंतीस पॉइंट पाँच परसेंट है, ये यहाँ पे सेक्टर्स हैं। एंड साइड में अगर आप होल्डिंग्स पे आते हो तो बाकायदा यहाँ पर आपको कंपनीज़ के नाम भी देखने के लिए मिलेंगे, जिसमें टॉप पे अगर आप देखो तो दो बैंक देखने के लिए मिल जाती हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में इसने किया है, इन्फोसिस में किया, आईटीसी में किया है। तो बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन जितनी भी टॉप की कंपनीज़ हैं उसी में ये फंड जो है वो इन्वेस्ट करता है। तो इस तरीके से आपका एक mutual fund काम करता है एंड इस तरीके से आप अपने भी mutual fund को एक्सप्लोर कर सकते हो, जहां पर बहुत ही सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से लाइक इन्वेस्ट करके दिखाया गया है या फिर मैनेज करके बताया जाता है। उम्मीद करूंगा आज का ये वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अगर आपको mutual fund से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है देन आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।